नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका इस चरण Technical Blog में। आज ये वीडियो थोड़ी सी अलग होने वाली है, इसमें हम कुछ अपने बारे में चर्चा करने वाले हैं। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि आपका नाम क्या है, आप मतलब आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, आपने क्या किया है, आप किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं। सारी चीज़ मैं यहाँ पर इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहना, पूरा पूरा एक एक चीज़ बताने वाला हूँ। तो मेरा नाम अभिषेक है और मैं इलाहाबाद उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूँ, मैं यहाँ का रहने वाला हूँ। और मेरी क्वालिफिकेशन की मैं बात करूँ तो मैंने सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया हुआ है और मैंने बीएससी किया हुआ है फिजिक्स और मैथ में। और उसके बाद मैं इस समय बीएड कर रहा हूँ, मतलब इस बार मेरा बीएड है, फर्स्ट ईयर है, बीएड मैं कर भी रहा हूँ। और बाकी इस बार बीएड मैं छोड़ रहा हूँ, उसका कारण ये है कि मैं आगे बताने वाला हूँ वीडियो में, तो बने रहना। तो देखिए दोस्तों, मैंने डिप्लोमा किया, उसके बाद मैंने तैयारी जूनियर इंजीनियर की की। तो सभी को पता होगा जो उत्तर प्रदेश से खासकर बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पर लगभग 2018 के बाद जूनियर इंजीनियर की कोई भी भर्ती नहीं आई। तो मैंने तैयारी किया, उसके बाद छोड़ दिया, क्योंकि वहाँ पर ऐसा कोई ऑप्शन था ही नहीं कि मैं उस क्षेत्र में जाऊँ। एसएससी की बात करूँ मैं अगर, तो एसएससी में उसमें ज़्यादातर जो सीटें रहती हैं उसमें बीटेक वालों के लिए हैं, जैसी जैसे कि आपका बीआरओ हो गया जिसमें ज़्यादा सीटें रहती हैं, एनटीआरओ वगैरह हो गया, मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज हो गया, तो वहाँ जो भी सीटें आती हैं वो सब ज़्यादातर बीटेक या तो डिप्लोमा आपके पास है तो दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप वहाँ पर जा सकते हैं। तो उसमें मैंने एग्ज़ाम दिया तो एक दो बार दिया तो मैं प्री भी नहीं निकाल पाया। उसका कारण सबसे ये बड़ा ये था कि हम कोचिंग पूरी तरीके से नहीं कर पाए। उसका कारण ये भी था कि उस समय लॉकडाउन हो गया, 2019 में मैंने डिप्लोमा किया, उस समय लॉकडाउन हो गया। उसके बाद मैंने आगे कंटिन्यू पढ़ाई वहाँ पर नहीं कर पाया, वहाँ पर मैंने चीज़ों को छोड़ दिया। इसी वगैरह की वैकेंसी आ गई, ग्रुप डी की वैकेंसी उस समय आई हुई थी, मैंने फॉर्म को अप्लाई किया था। तो मैंने क्या किया कि मैंने तैयारी यूट्यूब से ही शुरू कर दी, मतलब नॉन टेक्निकल की तरफ मैं भागा, क्योंकि कारण क्या था, टेक्निकल की तरफ कोई वैकेंसीज नहीं थी तो मैं टेक्निकल की तरफ भागा। उस समय मुझे लगा कि अभी फ़िलहाल के लिए मुझे जॉब लेना जरूरी है। अगर आप एक लोअर फैमिली से, मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए सरकारी नौकरी सबसे बड़ा वरदान है। तो मैंने क्या किया, मैंने इस तरफ भागा कि मुझे किसी तरीके से कोई भी जॉब चाहिए। तो मैंने पहला जो अपना एग्ज़ाम दिया था वो एस एस सी जी डी का एग्ज़ाम दिया था। तो वहाँ पर एस एस सी जी डी का जब एग्ज़ाम दिया तो वहाँ मेरे 73.5 स्कोर आए, नॉर्मलाइज्ड स्कोर मेरे थे 73.5। जितने भी मेरे स्कोर कार्ड वगैरह हैं तो स्क्रीनशॉट अगर जिनके भी अवेलेबल है मैं लगवा दूंगा बाकी। और उस समय यूआर की कट ऑफ लगी थी फिजिकल के लिए 66, फाइनल मेरा हो जाता, लेकिन कारण ये था मैं थोड़ी से हाइट मेरी हल्का से कम थी तो इसलिए मैं वहाँ पर नहीं हो पाया, हाइट में बाहर हो गया, अंडर हाइट में। फिर मैंने एस एस सी जी डी अभी जो रिजल्ट आया है उसका एग्जाम दिया था, उसमें भी मेरे अच्छे ठीक ठाक स्कोर थे, यानी उसमें मेरे स्कोर थे एक सौ इकतीस दशमलव छः के आसपास स्कोर थे। यूआर की कट ऑफ जो गई थी वो गई थी 123 पॉइंट समथिंग में गई थी। तो इसमें भी मेरी उम्मीद है कि हो जाएगा, लेकिन इसमें भी मैं फिजिकल अभी मेरा जो है तीन तारीख को था, उसमें भी मैं फ़िज़िकल देने नहीं जा पाया। उसका सबसे बड़ा कारण यही था कि मैं ना मेरी दौड़ तैयार हो पाई थी। पिछली कारण का मतलब पिछली भर्ती का डिमोटिवेशन भी आप कह सकते हैं, इसलिए मैं उसमें भी नहीं जा पाया। उसी बीच में मैंने एसएससी फ़ेज़ नाइन का एग्ज़ाम दिया, जो दिल्ली पुलिस सब इंस्पेक्टर में जूनियर इंजीनियर की एक पोस्ट आती है। जो लोग टेक्निकल फ़ील्ड में है वो जानते होंगे, उसमें भी मैं क्वालिफाई था, लेकिन उसका कारण सबसे बड़ा यह था कि उसमें मात्र एक सीट थी और 20 लोग क्वालिफाई किए थे, तो उसमें भी मैं बाहर हो गया। एसएससी फ़ेज़ नाइन का एक एग्ज़ाम होता है, जिनको जिनको जानकारी होगी उन्हें पता होगा जो एग्जाम एसएससी का देते हैं। उसके बाद मैंने यूपी पीईटी का एग्जाम दिया 2021 का, तो उसमें मेरे स्कोर लगभग 65 के आसपास थे। तो उसमें क्या हुआ, मैं यूपी लेखपाल का पेपर दिया, लेकिन कुछ कारणों से मेरा यूपी लेखपाल में कुछ नंबरों से अभी कुछ दिन पहले रिजल्ट आया, तो उसमें भी क्वालिफाई मैं नहीं हो पाया। उसके बाद फिर मैंने पीटी 2022 का एग्जाम दिया। पीटी 2022 का जो एग्जाम दिया उसमें मेरे 70 स्कोर है। तो ये अभी फ़िलहाल के लिए अभी कंटिन्यू मैं अपनी पढ़ाई रखा हुआ हूँ। बाकी मैं बात करूँ तो आरआरसी ग्रुप डी जो मैंने एग्जाम दिया था, एनटीपीसी का एग्जाम मैंने दिया था, उसमें मेरा प्री भी नहीं निकल पाया था। ये रियलिटी है, मैं रियलिटी आपको बता रहा हूँ, मेरी तैयारी उतनी अच्छी नहीं थी उस लायक, क्योंकि मेरा जो लेवल था वो इंटर लेवल से मैंने फॉर्म को अप्लाई किया था, तो इसलिए मैं मतलब वैसे भी क्वालिफाई नहीं कर पाया था प्री ही, तो मतलब सी बी टी टू की बात ही छोड़ दीजिए। उसके बाद मैंने आरआरसी ग्रुप डी की तैयारी की, मेरा बोर्ड था अहमदाबाद बोर्ड, तो वहाँ मैंने तैयारी की, तो मैंने एग्जाम को क्वालिफाई कर लिया। मेरा एग्जाम जो लगा हुआ था वो था 22 अगस्त को, मैंने मैं, मतलब मेरा एग्जाम डेट जो था वो 22 अगस्त को फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम मेरा था, मैंने एग्जाम दिया। उसके बाद आंसर की आई 14 अक्टूबर के आसपास आंसर की आई, तो मैं वहाँ से मेरे स्कोर जो है ठीक ठाक थे, ऐसा लग रहा था क्वालिफाई कर जाऊँगा। इसके बारे में डिटेल में बाद में बात करूँगा, मैं मोटा माटी बता दे रहा हूँ। तो 20 अक्टूबर से मैंने दौड़ना शुरू किया। उसके बाद मेरा रिजल्ट जब आया 23 तारीख को, 23 दिसंबर को, तो मैं एग्जाम क्वालिफाई कर गया। उसके बाद 14 तारीख को मेरा तेरह तारीख को, तेरह जनवरी को मेरा फिजिकल था, मैंने फिजिकल भी निकाल लिया। फिर अभी मतलब आरआरसी मुंबई में मतलब मुझे बुलाया गया था, आरआरसी मुंबई में मेरा मेडिकल और डीवी था, तो दोनों मेडिकल और डीवी फाइनली सक्सेसफुल हो गए। अभी सेकंड पैनल आया हुआ है आरआरसी का, तो उसमें नाम है, तो उम्मीद यह है कि जल्द ही पोस्ट अलॉटमेंट वगैरह हो जाएगा। उसके बाद कंटिन्यू मैं जो है वीडियो वगैरह बनाता रहूँगा। अगर आपको कोई भी और जानकारी चाहिए मेरे बारे में या अपने से कि कैसे पढ़ना है, क्योंकि बहुत बड़ी चीज़ तो ये अचीवमेंट है नहीं आरआरसी ग्रुप डी, बहुत लोगों को लगता होगा बहुत छोटी नौकरी है, ठीक है, लेकिन हमारे लोअर और मिडिल क्लास के लिए बहुत बड़ी चीज़, हमारे लिए तो एक सपना है कि हमें नौकरी मिल गई, ये बहुत बड़ी बात है। बाकी अगर आपको कुछ भी पूछना हो, पढ़ाई से रिलेटेड चीज़ें पूछना हो या कुछ भी मतलब अपनी तैयारी से रिलेटेड, किताब वगैरह से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप मुझसे बेझिझक पूछ सकते हैं, मैं सारी जानकारी आपको अवेलेबल करवा दूंगा। बाकी ऐसे ही करके जैसे अगर मैं ज्वाइन करूंगा तो वहाँ से जो भी मतलब मुझे जानकारी डिपार्टमेंट से मिलेगी, ब्लॉग वगैरह, डिपार्टमेंटल चीज़ें कैसे होती हैं, ये सारी चीज़ मैं आपको जानकारी देता रहूँगा। बाकी यहाँ पर मेरी कोशिश ये है कि आगे भी आपको और ऐसी चीज़ें प्रोवाइड करता रहूँ, आगे भी मतलब मुझे ये है कि भाई पढ़ाई नहीं बंद करना है, होगा नहीं होगा वो अलग बात है, लेकिन आपको अभी नहीं रुकना है। अगर आप किसी भी एग्जाम में सेलेक्टेड हैं तो कोशिश ये करिए कि हमेशा आगे बढ़ते रहिए। बाकी जो भी मुझसे होगा, जो भी मैं कर सकता हूँ आपके लिए वो करता रहूँगा। अगर हाँ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Okay, thank you.